दोस्तों बहुत ही उची पहाड़ी पहुंच चुका हूँ अभी भी माता का मंदिर वह सामने दिखाई दे रहा है यह तो शाइद एक जादा गंड़ा लग जाए लेकिन यहां पे कुछ देखने को मिल लगी यहां पे कुछ कवर स्टान है पता नहीं यह कौन लोग हैं जो य बहुत सारी जो कवरें जो बढ़ी हुई है कि कई लोगों को दफनाया गया यहां पे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस ग्यारव बारत तेरह चोदा फंदा सोरह स्तारह ठारह निस पीस एकिस वाइस देश चोबिस बच्चिस अबिस दोस्तों गिनना मुश्कि पता नहीं कौन लोग थे यहां पे जिनको दफनाया गया इतने टोफा हाडवे और कितने साल पुरानी बात है जे मैं नहीं जानता हूं अगर किसी को पता हो तो कमेंट में जुरूर बताएं तो अब आप देख रहे हैं गड़ माता के आसपास का व्यूव है जिसमें बॉन्डी की घोरी जो बोलते हैं कि एक वार राजा का जो चमबा का राजा था उनको किसी राजा ने कैद कर लिया था तो रात को राजा के स्वफन में माता आई और माता ने राजा को बोला कि मेरा भवन गड़ मैं बनाना तो राजा ने कहा कि मैं तो माता कैद में हूँ मैं तो आपका मंदर कैसे बना सकता हूँ तो माता ने कहा कि तू जैसे ही यहां से रिया हाओगा तो मेरा मंदर बना देना दो राजा सुबा गूंठा जो उसने देखा कि उसके जो तैखाना था उसका तरवाजा खुला था और जो पहरेदार थे वो सारे सोय हुए थे और राजा तैखाने से निकलते ही सीधा गड़ आ गया और गड़ में आके माता के मंदिर का निर्मान शुरू कर दिया इसके बाद ये माता यहां पे परस्इद हुई माता ने यहां पे पत्थर फाड के जो आसमानी बिज़़ी होती है वो गिरी और उसमेंसे जवाला निकलत कि माता ने उस राजा को दर्शन दिये और उसका नाम पड़ा चोंडी की घोरी आप देख सकते हैं जह है चोंडी घोर मैं आपको आपे जलके दिखाऊंगा तो बने रहे हैं आप मेरी वीडियो में बहुत ही अच्छा पहुंचना थोड़ा मुश्किल है और आप चारों और खुले आसमान दिख सकते हैं कि आसमान कितना नजदीक है यहां से चारों और खुला बातावर्ण शुत हवा और सनो हिस्नो वर्फ बहुत गिरी है यहां पर जो देखिए जबी तो दिसंबर की आज दस की तारीक है तो देखिए आप कितना अच्छा व्यू है दोस्तों मिलते हैं थोड़ी देर के बाद